हाई गाईज वालकुम बैक आप सभी का अपने चानल पे बहुत ज़्यादा स्वागत है गाईज आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आइफोन की बैटरी हेल्थ के हिड़न ट्रिक के बारे में जिसके बारे में हर एक आइफोन यूजर को जुरूर पता होना चाहिए और इसके उपर भी हो सकती है तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा एक ऐसा हीडन ट्रिक जिसको आप यूज करके अपने आइफोन की एक्चुल बैटरी हेल्थ की कपैसिटी फाइंड आउट कर सकते हो वो भी पॉइंट्स में तो आपको यहाँ पर एक रिजर्ट मै आपको बताता हो यहाँ रिसेंट्ली यह पर पर्फॉर्म कि एक प्रॉटम पर आइफोन पर तो आप सभी यहां पर जैक कर सकते हो मेरे आइफ्व neural 13 की जो मैक्सिमर्ट कापैसिटी है वह ए100% तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैक्सिम कापैसिटी सबसे बॉटम पर देख शियर करूंगा, so make sure कि आप इस वीडियो को पुरा ध्यान से फॉलो करें ताकि आप सभी भी अपने आइफोन की actual battery health को find out कर सको तो इसका एक बहुत ही बड़िया feature भी है और यहाँ पर आप इसके साथ अपने आइफोन के battery cycle count को भी check out कर सकते हो जो कि मरे 56 battery cycle count हो रखे है मरे iPhone 13 के तो इसके लिए guys आपको description box में एक link दिया गया है उसको आपने open करना है तो यहाँ पर उसको आपने add करना है इस shortcut को जिसका नाम है battery cycle count and health 2.0 तो सबसे पहले इस shortcut को add करना है अपनी shortcuts की application में तो उसके बाद आपको इसे clear करना है recent applications में से और अपनी settings की application में jump करना है और यहाँ पर आपको scroll up करना है privacy and security के उपर tap करेंगे scroll up करेंगे analytics improvement के उपर tap करेंगे analytics data के उपर select करेंगे अब आपको यहाँ पर latest date को click करना है यहाँपर आप check out कर सकते हो latest date है 4,1,20,23 तो आपने latest date को choose करना है अगर आपके case में यह date फाइव में convert हो जाती है तो आपने latest date को pick करना है जैसे आज की date है 4,1,223 तो यहाँपर मैंने इसे pick करना है latest date को तो शेर के उपर tap करेंगे और यहां पर scroll up करेंगे और आपको battery cycle count and health v2.0Q पर tap कर देना है अब आपको थोड़ी देर के लिए wait करना है और यह shortcut आपके iPhone में run होगा वो आपको सारी के सारी information provide करेगा आपके iPhone के related जो भी आपके iPhone की maximum capacity है तो यहां पर आप check out कर सकते हो वही same capacity आपको यहां पर देखने को मिलेगी जो आपको मैंने recently ही दिखाई है तो अगर आप कोई भी iPhone यूज करे हो अगर आपको पता करना है उसकी original battery health के बारे में तो आप इस method को use कर सकते हो जिसके साथ आप बहुत ही असानी से पता लगा सकते हो आपका iPhone जो है उसकी maximum capacity क्या है actual तो I hope आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई तो प्लिज लाइक कर दें अपने चैनल को भी जो सब्सक्राइब कर दें साथ जाथ बैन डूडिकेशन को प्रेस कर दें ता कि आपको आने वाली हरने वीडियो के निडिटिकेशन मिलती रे So guys, में आपते हैं गले वडियों guys, so guys, thanks for watching